बता दी एग्जाम डेट तो आ गई प्री पीएचडी एग्जाम की, जो कि सोलह जनवरी को होगा। अब बात करते हैं एडमिट कार्ड कब आएगा। तो एडमिट कार्ड आपका बेसिकली तेरह से चौदह चौदह जनवरी यानी चौदह जनवरी तक आप सभी का एडमिट कार्ड आ जाएगा। जी my friend, चौदह जनवरी तक आप सभी को pre PhD PAT exam का एडमिट कार्ड मिलेगा। तो हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल चाल, आप देख रहे हैं online education hub, myself Abhinay Chaudhary आप सभी का स्वागत करते हैं आपकी अपनी Online Education hub चैनल में। तो जी फ्रेंड्स, अभी भी आपके इस Veer kuwar Singh University की तरफ से PhD PAT exam को बहुत बड़ा अपडेट आ गया है। आखिर क्या अपडेट आई है, एडमिट कार्ड कब आएगा, अब बात करें एग्जाम कब से होगी, एग्जाम कैसे होगा, ये सारी जानकारी हम आपको आज के देने जा रहे हैं। इसके साथ साथ आपको ये भी दिखाएंगे, बताएंगे क्या भी अपडेट आई है आपके इस Veer kuwar Singh University की तरफ से PhD PAT exam को लेकर के, PhD PAT entrance exam को लेकर के। तो इस जगह के जाने के लिए आपको आज का वीडियो दूसरे के अंदर जो देखना पड़ेगा। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करें, जब चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें। तो माई सेल्फ अभिनय चौधरी, चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं।
अगर आपको भी गवर्नमेंट जॉब्स और प्राइवेट जॉब्स का अपडेट चाहिए तो गाइस उसके लिए आप हमारे इस YouTube channel online education hub को सब्सक्राइब करें और बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करें। प्रेस करने के बाद आपको ऑल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है ताकि हमारे चैनल पे जो भी गवर्नमेंट जॉब्स और प्राइवेट जॉब्स और आईटीआई और अप्रेंटिस से रिलेटेड जो भी नई अपडेट्स आए वो सबसे पहले आपको मिले। हमारे चैनल पे गाइस आपको ITI, government job, private job, exam result सारे अपडेट्स आपको देखने को मिलेंगे हमारे इस चैनल पे। तो गाइस हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। तो गाइस चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो।
तो तो my dear friends, आपको यहाँ पे पढ़ने को मिल जा रही है कि अपडेट आई है Veer kuwar Singh University की तरफ से। आपको सबसे पहले भी पढ़ने को मिल जा रही है कि Veer kuwar Singh University में देख पा रहे हो सोलह को होगी प्री पीएचडी की परीक्षा। तो बस देख पा रहे हो डेट जारी हो गई है Veer kuwar Singh University की तरफ से कि VKSU में सोलह जनवरी से शुरू हो गया आप सभी की प्री पीएचडी की परीक्षा। पढ़ पढ़े में पढ़ने को मिल जा रही है। अभी भी अपडेट आई कि Veer कुंवर सिंह विश्वविद्यालय यानी Veer Kunwar Singh University VKSU University pre PhD PAT Admission Test को देख पा रहे हो लिखित परीक्षा यानी रिटन टेस्ट एग्जाम होगा जो कि सोलह जनवरी को संचालित करेगा। परीक्षा के लिए सारी तैयारी पूरी कर ली गई है यूनिवर्सिटी की तरफ से। परीक्षा नियंत्रक प्रोफेसर डॉक्टर अनवर इमाम ने बताया कि प्री पीएचडी की लिखित परीक्षा दो शिफ्ट में होगी। प्रथम पाली की परीक्षा सुबह ग्यारह बजे से लेकर दोपहर बारह बजे तक होगा। तो वो मैं बता दूं, यहाँ पे आपको पढ़ने को मिल जा रहा है कि Veer kuwar Singh University की प्री पीएचडी की जो एग्जाम होगी, सबसे पहले बात लिखित परीक्षा होगी, कैसे होगी तो दो शिफ्ट में दो पाली में एग्जाम होगी। प्रथम पाली देख पा रहे हो परीक्षा सुबह ग्यारह बजे से दोपहर बारह बजे तक होगा। अब देखो और आगे पढ़ने को मिल रहा है कि एग्जाम कैसा होगा, सब्जेक्टिव होगा, होगा या ऑब्जेक्टिव होगा। इसकी भी अगर आपको डाउट है या कन्फ्यूजन है तो मैं आपको क्लियर कर देना चाहूँगा अभी ही कि पढ़ पा रही हो जो आपका Veer kuwar Singh University की जो PhD PAT जो एग्जाम होने वाली एंट्रेंस एग्जाम, ये देख पा रहे हो ऑब्जेक्टिव, सारे प्रश्न इसमें बहु बहुविकल्पीय होंगे, यानी इसमें सारे प्रश्न ऑब्जेक्टिव्स होंगे, तो ऑब्जेक्टिव टाइप्स क्वेश्चन पूछे जाएंगे। वही पढ़ पा रहे हो उसमें आपको अंग्रेजी, गणित, रीजनिंग और जनरल नॉलेज से सवाल पूछे हैं। तो आखिर किस किस सब्जेक्ट से आपको क्वेश्चन पूछे जाएगा इस PhD PAT एग्जाम में तो को पढ़ने को मिल जा रही है कि इसमें गणित, अंग्रेजी, रीजनिंग और जनरल नॉलेज से सवाल पूछे जाएंगे। तो ये सारे पेपर सवाल पूछे जाएंगे, तो आप तैयारी शुरू कर दीजिए। वही दूसरी पाली की परीक्षा की बात करें जो कि दोपहर एक बजे से लेकर तीन बजे तक होगा, यह परीक्षा सब्जेक्टिव होगा। तो देखो आप समझ में आया कि यह परीक्षा ऑब्जेक्टिव होगा, इसमें गणित, अंग्रेजी, रीजनिंग, जनरल नॉलेज से सवाल पूछे जाएंगे, जो सवाल ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव होगा। वहीं दूसरी पाली की परीक्षा जो कि दोपहर एक बजे से लेकर तीन बजे तक होगा, वो परीक्षा सब्जेक्टिव होगा। उसमें क्या पूछा जाएगा ये बताते हैं। तो फर्स्ट पेपर आपने समझा ऑब्जेक्टिव होगा, जिसमें ये सारे सब्जेक्ट से पेपर पूछे जाएंगे, और जो दूसरे शिफ्ट में जो होगा, सेकंड शिफ्ट में होगा, वो सब्जेक्टिव होगा। क्यों होगा, किस लिए होगा, चलो आगे जानते हैं। तो यह परीक्षा सब्जेक्टिव होगा, इसमें पेपर से संबंधित सवाल पूछे जाएंगे, यानी आप जिससे आप पीजी किए हैं सब्जेक्ट से, उस सब्जेक्ट से आपका रिलेटेड इसमें क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उन्होंने बताया कि परीक्षा के लिए केंद्र का भी चयन यानी सेंटर का भी चयन कर लिया गया है। देख पा रहे पूरी कंफर्म डेट आ चुकी है। प्री पीएचडी की लिखित परीक्षा Ara में नहीं होगी। पर पर यहाँ पे ये भी बताया जा रहा है कि प्री पीएचडी की लिखित परीक्षा Ara में नहीं होगी, परीक्षा का केंद्र दूसरे जिले में होगा। तो तैयार है, ये देख पा रहे हो एग्जाम सेंटर की भी चुन लिया गया है Veer kuwar Singh University की तरफ से। और देख पा रहे हो आउट ऑफ Ara यानी Ara के बाहर ही आप सभी का सेंटर बनेगा, यानी दूसरे जिले में आप सभी का इस Veer kuwar Singh University का प्री पीएचडी का पैट का एग्जाम होगा। तो चलिए मैंने आपको एग्जाम डेट बता दी। एग्जाम डेट तो आ गई प्री पीएचडी एग्जाम की जो कि सोलह जनवरी को होगा। अब बात करते हैं एडमिट कार्ड कब आएगा। तो एडमिट कार्ड आपका बेसिकली तेरह से चौदह चौदह जनवरी यानी चौदह जनवरी तक आप सभी का एडमिट कार्ड आ जाएगा। जी मैं फ्रेंड, चौदह जनवरी तक आप सभी को pre PhD PAT exam का Admit Card मिलेगा, जिसे आपको वेबसाइट पर डाउनलोड करना पड़ेगा। तो माय डिफरेंस देख पा रहे हो वेबसाइट आपको आनी होगी V K S U dot E C dot in. आप इसी वेबसाइट पर आपको एडमिट कार्ड देखने को मिलेगा। फिलहाल तो अभी एडमिट कार्ड आए नहीं, तो इसके एडमिट कार्ड भी अवेलेबल नहीं है। जैसे कि मैंने आपको बताया एडमिट कार्ड आप डाउनलोड कर पाओगे चौदह जनवरी से। जी माय डियर फ्रेंड्स, आप चौदह जनवरी से यानी तेरह जनवरी से चौदह जनवरी से आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हो। तो माय डियर फ्रेंड्स, ये था इसकी पूरी अपडेट। किन्हीं को डाउट हो तो कमेंट करना भूले। हमको बता दिया कि पैटर्न कैसा होगा पेपर का, किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, दो शिफ्ट में एग्जाम होगा तो पहला पेपर में क्या पूछेगा, दूसरा पेपर में क्या पूछेगा, और मैंने बता दिया सभी कुछ। और एडमिट कार्ड का भी डेट मैंने बता दिया कि डेट चौदह जनवरी तक आप सभी एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाओगे। तो ये थी आज की अपडेट। किसी को डाउट हो तो कमेंट करना भूले। वीडियो पसंद आया इस तरह का तो वीडियो को लाइक करें। इसी के साथ साथ जैसे एडमिट कार्ड आएगा आपका उसको भी अपडेट हम अपने टेलीग्राम चैनल पर दे देंगे, जिसके लिए आप हमने भी टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो उसके लिए आपको हमारे चैनल के अबाउट सेक्शन में जाइए, वहाँ पर अगर टेलीग्राम चैनल लिंक देखने को मिलेगा, टेलीग्राम चैनल पर जुड़ना भूले। तो आज के वीडियो इतना ही, मिलते अपने अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।